ठंडियाँ शुरू हो गई हैं और मौसम कैसा भी हो, खाना पीना तो कभी रुकता नहीं है और ठंड के मौसम में तो कुछ ज़्यादा ही अच्छा सा गरम गरम खाने का मन करता है। Hi this is Sudha Tiwari. Welcome to my channel spicy aroma Sudha की रसोई। तो आज नाश्ता की रेसिपी है, इंस्टेंट breakfast बनेगा। तो सुबह की चाय के साथ आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ इंस्टेंट सूजी का ढोकला। और इसी के साथ है सूजी के ढोकला के साथ लाल चटनी। तो यहाँ पर एक कप मैंने गाढ़ा छाछ ले लिया है और थोड़ा इसे फेंट लेंगे। इसके बाद इसमें हाफ़ कप पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद भी इसे मिक्स कर लेंगे और नमक डाल देंगे स्वाद के हिसाब से। और इसके बाद इसमें पतली वाली सूजी डालेंगे। अगर रवा या सूजी जिसे बोलते हैं, आपकी मोटी है तो थोड़ा ग्राइंड भी कर लेंगे। तो मेरे पास पतली वाली सूजी थी और एक कप सूजी डाल के इसे फेंट लिया है। सूजी फूलती है तो फूलने के लिए इसे आधे घंटे के लिए आप साइड में रख देंगे। आधे घंटे बाद इसमें लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करेंगे। इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से बैटर के साथ। अब ये इंस्टेंट ravadhokla है तो इसे इंस्टेंट बनाने के लिए मैंने हाफ़ टी स्पून खाने वाला मीठा सोडा ऐड किया है और सोडा अच्छे से एक्टिवेट हो सके इसके लिए आधा नींबू का रस निचोड़ देंगे। जेंटली इसे मिक्स करेंगे। जब आप एक बार इसमें मीठा सोडा ऐड कर देंगे तो बिल्कुल बैटर को रखना नहीं है, आप तुरंत इसे ग्रीस किए हुए ढोकला प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे। अगर आपके पास ढोकला प्लेट है तो वो ले सकते हैं, नहीं तो कोई भी ऐसी प्लेट लें जिसकी किनारी थोड़ी सी उठी हो और उसमें भी बैटर को आप प्लेट को ग्रीस करके बैटर को शिफ्ट करेंगे। तो मैंने यहाँ पर दो प्लेट सेट किया है ढोकला का और इसे स्टीमर में डाल दिया है। नीचे पानी है, उसके ऊपर स्टैंड रखा है, उसके ऊपर ढोकला की प्लेट शिफ्ट कर दी है। पंद्रह मिनट के लिए हाई फ्लेम पे इसे मैंने स्टीम किया है। तो बिल्कुल बीच में खोलेंगे नहीं, पंद्रह मिनट के लिए इसे हाई फ्लेम पे स्टीम कर लेंगे। आ, लेकिन ये ज़रूर ध्यान दें कि पानी उतना होना चाहिए कि वो पंद्रह मिनट अच्छे से बॉयल हो सके और वो सूखे ना पानी। पंद्रह मिनट के बाद गैस बंद करके ढोकला के प्लेट को बाहर निकाल लिया है और इसे रूम टेम्परेचर में आने देंगे। जब तक ढोकला रूम टेम्परेचर में आता है तब तक हम चटनी तैयार कर लेते हैं, जो इसके साथ बहुत ही अच्छी लगती है। तो दिखा रही हूँ मैं यहाँ पे ढोकला बहुत अच्छे से स्पॉन्जी और जालीदार बना है, तो इसे साइड में रख देती हूँ और ठंडा होने देती हूँ। और चटनी देख लेते हैं। भुनी हुई मूंगफली ली है, भुना जीरा, लहसुन और मिर्च को भी तवे पे मैंने थोड़ा सा भून लिया था। और ये जो साबुत लाल मिर्च है, ये देगी मिर्च है, जिसे कश्मीरी साबुत लाल मिर्च बोलते हैं। इससे चटनी का कलर थोड़ा लाल होता है। अगर आपके पास साबुत नहीं है तो कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। नमक डालेंगे स्वाद के हिसाब से और जितनी पतली आपको चटनी का कंसिस्टेंसी चाहिए उतना पानी डाल के इसे एज ए फाइन पेस्ट हम ग्राइंड कर लेंगे। चटनी में तड़का लगाने के लिए मैंने राई और करी पत्ता को ऐड किया है।
चटनी में ऐड करेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। तो बस यहाँ पे आपकी इंस्टेंट मूंगफली की चटनी तैयार है। ये चटनी आप सूजी की इडली या दाल चावल की इडली के साथ भी सर्व कर सकते हैं। और आगे बढ़ते हैं, ढोकला रूम टेम्परेचर में आ चुका है। इसके ऊपर भी हम तड़का लगाएँगे। गरम तेल में राई को क्रैकल कर लेंगे और कड़ी पत्ता डाल के इसके ऊपर हम फैला देंगे। इसके बाद इसी प्लेट में ही हम इसे कट कर लेंगे। तो आप जो साइज़ चाहते हैं ढोकला का, उस साइज़ में कट करेंगे। मैंने यहाँ इसे स्क्वायर पीस में कट किया है और ये बहुत ही स्पॉन्जी और जालीदार बना है, सिर्फ हाफ टी स्पून मीठा सोडा डालने की वजह से। तो आप देख सकते हैं, देखिए पास से दिखा रही हूँ, काफ़ी बारीक बारीक जालियाँ आई हैं इसमें। और स्वाद तो ऐसा कि एक बार आप बना के देखेंगे तो आप इसे रोज़ बनाना चाहेंगे। और इंस्टेंट बनती है तो आप इसे कभी भी बना सकते हैं बिना आलस किए। तो आज की इंस्टेंट सूजी की सफ़ेद ढोकला रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। यहाँ पर तोड़ के दिखा रही हूँ और दबा के दिखा रही हूँ, काफ़ी स्पॉन्जी बनी है। तो नई रेसिपीज़ पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलूंगी अगली वीडियो में। Till then take care of yourself. Bye bye.